अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको वेलकम करता हूं अपनी आज की इस वीडियो में। इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा कि क्यों Fiverr का अकाउंट बैन हो जाता है। अक्सर जो न्यू यूज़र्स होते हैं उनकी कुछ ऐसी मिस्टेक्स होती हैं कि Fiverr का अकाउंट बैन हो जाता है। और बेसिकली Fiverr का अकाउंट आपका एक अपना एसेट है जो with the passage of the time आपके लिए और बहुत फ़ायदेमंद होता रहता है, क्योंकि जिस तरह आपके अकाउंट आपको ऑर्डर्स ज़्यादा मिलेंगे, उस पर आपको फाइव स्टार्स मिलेंगे, आपकी आईडी ज़्यादा सर्च होगी, उस पर ज़्यादा क्लिक्स होंगे, तो आपकी आईडी खुद ब खुद ग्रो करती रहती है, खुद ब खुद रैंक करती रहती है। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली reason, use two IDs on the same laptop. अगर अपने एक ही मोबाइल या एक ही लैपटॉप पे दो या दो से ज़्यादा आईडीज़ बनाएंगे तो आपकी आईडी ब्लॉक हो सकती है, क्योंकि Fiverr आपकी लैपटॉप की आईपी एड्रेस को रीड कर रहा होता है। ठीक है, इसमें अगर आप लोग ये कहो कि नहीं मैं तो एक ही लैपटॉप पे मोजिला फायरफॉक्स खोल लेता हूँ, गूगल क्रोम ओपन कर लेता हूँ, इंटरनेट एक्सप्लोरर ओपन कर लेता हूँ और मैं तीनों डिफरेंट ब्राउजर्स पे अपनी तीन डिफरेंट आईडीज़ बनाऊंगा, फिर भी ये ब्लॉक कर देगा। अगर आप ये कहते हैं कि नहीं मेरे तो तीन चार स्किल्स हैं जिन पे मैं काम कर रहा हूँ, स्किल्स मेरी ब्लॉगिंग भी है, आ, मैं वेब डेवलपमेंट भी कर रहा हूँ, मैं डेटा एनालिसिस भी कर रहा हूँ, मैं लोगो मेकिंग भी कर रहा हूँ, तो मैं अपनी चार अगर अकाउंट बनाऊँ तो अच्छा है कि मुझे चार अकाउंट पे ज़्यादा अपनी गिग्स बनाऊंगा तो मुझे ज़्यादा ऑर्डर आने के चांसेस होंगे। ये चीज़ आपको उल्टा गले पड़ सकती है और आपका अकाउंट ब्लॉक हो सकता है। Second thing, don't don't ask for payments outside of Fiverr. Fiverr पे जब भी आपको ऑर्डर मिलेगा तो उसका ट्वेंटी परसेंट Fiverr रखता है। Let's suppose अगर आपको ट्वेंटी डॉलर्स का ऑर्डर मिला है तो इसमें से फोर डॉलर्स Fiverr के होंगे जो कि उसका अपना कमीशन होगा। समटाइम लोग कहते हैं नहीं चार डॉलर हम क्यों दें Fiverr को। सो, वो क्या करते हैं कि वो उसको जो अपना क्लाइंट होता है उसको ग्रैब करते हैं कि आप बाहर आओ Fiverr से, हमें किसी और तरीके से बार बार पेमेंट कर दो। लेकिन ये चीज़ क्या होती है, ये चीज़ आपके गले पड़ सकती है। आपने कोई भी अपना अकाउंट नंबर शेयर किया या आपने कोई भी ऐसी बातें की जिसके बारे में पेमेंट्स की बातें की जो बाहर हुई, वो आपका अकाउंट डायरेक्ट ब्लॉक हो जाएगा। Fiverr अपने बहुत इंटेलिजेंट एल्गोरिथम्स यूज करता है जो कि इस तरह की जो कन्वर्सेशन होती है उसको डिटेक्ट कर लेता है। Two IDs, Google Chrome, Mozilla Firefox की बात मैंने आपके साथ कर दी। Sending messages to other sellers, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप Fiverr से डायरेक्ट हेल्प मांगेगा। ये एक मिस्टेक मैंने भी की थी एक दफ़ा। आपने किसी और सेलर से ज़रा सी हेल्प मांगी, उसने आपको स्पैम कर दिया तो इसको आपको वार्निंग मिल जाएगी। और याद रखिएगा तीन वार्निंग्स पे बंदा किक आउट हो जाता है Fiverr से। प्रमोटिंग ओन अकाउंट, अगर आपने फेसबुक देखो तो फेसबुक के कुछ पेजेस जो होते हैं वो भरे हुए होते हैं, लोग अपनी अपनी गिग्स शेयर कर रहे होते हैं कि जी हमारी गिग्स को प्रमोट करें, हमारी गिग को ओपन करें, उसको आप लाइक करें, लव का निशान साइन उस पर प्रेस करें ताकि हमारी गिग लाइक्स में आ जाए। इससे होता क्या है कि Fiverr डिटेक्ट कर रहा होता है कि जी इस बंदे की जो गिग है वो बार बार सर्च में तो आ रही है, लोग उस पर क्लिक तो कर रहे हैं लेकिन विद इन अ सेकंड बस आते हैं उसकी गिग पे, डिस्क्रिप्शन तक नहीं पढ़ते, उसके पैकेजेस तक नहीं कंपेयर करते, बस आ, सिर्फ जो हार्ट का साइन है उस पर क्लिक किया और दैट्स इनफ, सो ब्लॉक हो जाता है काम। ओके, मेरा एक साथ फेलो था, उसने एक दफ़ा वर्ड यूज़ किया था फेक। ऑब्वियसली उसको एक काम मिला था, उसने वो काम आउटसोर्स करना चाहा और उसने आउटसोर्स करने के लिए क्या किया कि बाय रिक्वेस्ट क्रिएट कर दी कि मुझे काम चाहिए, बेशक फेक ही क्यों ना हो। जैसे ही उसने वर्ड फेक यूज़ किया, Fiverr ने उसको डायरेक्ट पकड़ा और ब्लॉक कर दिया। सो आपने कोई ऐसा वर्ड यूज़ नहीं करना जिस तरह फेक हो गया।
समटाइम्स अगर आप एक सेलर हैं तो आप देखेंगे आपके जो अनरीड मैसेज होते हैं उनमें अक्सर मैसेजेस वो स्पैम हुए होते हैं और मोस्टली वही वो मैसेज या तो पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नाइजीरिया इस तरह के कंट्रीज़ के होते हैं। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं इन कंट्रीज़ में आ, या तो ये थोड़े से Fiverr में बदनाम भी हैं, प्लस ये क्या करते हैं पाकिस्तानी या इंडियन हो गए, ये ज़्यादातर उर्दू लिखते हैं। तो जैसे ही आप अपनी कोई भी मदर लैंग्वेज लिखोगे, इवन दो कि आपके साथ कोई क्लाइंट नया आया उसको नहीं पता पाकिस्तानी है, उसने ये सोचा यार ये पाकिस्तानी है चलो उर्दू में बात हो जाएगी, वो जैसे ही आपको मैसेज करेगा आपको मैसेज मिलने की बजाय इनबॉक्स में आने की बजाय डायरेक्ट स्पैम में चला जाएगा। सो कोशिश कीजिएगा कभी भी इंग्लिश के अलावा जो लोकल लैंग्वेजेस हैं वो यूज़ ना कीजिएगा। अगर आपकी कोई जर्मन ऐसी लैंग्वेज जिस तरह जर्मन जिसमें आपका टेस्ट हुआ हुआ है आप वो यूज़ करते हैं, मतलब एक जर्मन अपनी लैंग्वेज यूज़ करे एक ऐसे बंदे के साथ जिसने अपनी जर्मन लैंग्वेज या तो बेसिक रखी है या उसने उसमें Fiverr पे ही टेस्ट क्लियर किया हुआ है, then it's okay, no problem. लेकिन अगर आप ये नहीं करते तो आपके लिए इशूज बन सकते हैं। देन उसके बाद और रीजंस, आप चूंकि नई दफ़ा सेलर होता है तो वो उसको नहीं नहीं पता होता कि मैं अपनी डिस्क्रिप्शन कैसे लिखूंगा, प्राइसेस कैसे लिखूंगा, अपनी कौन कौन सी स्किल्स के बारे में। वो डायरेक्ट हंड्रेड परसेंट कॉपी पेस्ट करने की कोशिश करता है कि बस किसी और की कॉपी पेस्ट उठाऊं, पूरी की पूरी डिस्क्रिप्शन और उसकी स्किल्स और ए टू जेड सब कुछ मैं अपनी बस गिग जल्दी से बना लूँ। अगर आपने हंड्रेड परसेंट कॉपी पेस्ट किया उसको कुछ नहीं होगा क्योंकि उसकी गिग पुरानी है, पहले से है, आपकी गिग नई बनी है, Fiverr डिटेक्ट आपको करेगा, वो ब्लॉक भी आपको ही करेगा। सेकंड, कुछ लोग कहते हैं ये इमेज कैसे बनाऊं जो फ्रंट पे इमेज लगे, क्योंकि ये होना भी अट्रैक्टिव चाहिए, ऐसे हो कि बस इसको जो बंदा देखे उसको समझ भी आए कि इसकी स्किल्स क्या हैं, इसका वर्क एरिया क्या है, अट्रैक्टिव भी हो, ऐसा हो कि वो क्लिक करे और आपकी डिस्क्रिप्शन की तरफ आ जाए। बाकी डिस्क्रिप्शन पे आ गया तो ऑब्वियसली ऑर्डर भी आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं अगर आपने उसमें अच्छा कुछ डिस्क्रिप्शन लिखी हो, प्राइसेस भी आपकी अच्छी हो। सो uh, आप इमेज को भी कॉपी नहीं कीजिएगा, आप कैनवा यूज़ कर लें, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट यूज़ कर लें, कुछ कैनवा तो बहुत एक आइडियल चीज़ है। अगर आपको फिर भी है कि कैनवा पे कैसे काम होना है, यूट्यूब पे बेतहाशा वीडियोस पड़ी हैं, आप वहाँ से सीख सकते हैं। अगर आपको कहते हैं नहीं बस एक सिंपल सा ही हो, इट्स ओके, आप पावर पॉइंट यूज़ कर लें, आसान सा है, कैनवा उससे ज़्यादा अच्छा है, लेकिन चलो पावर पॉइंट भी काम चलेगा। देन एब्यूजिव लैंग्वेज, अक्सर औकात ये होता है कि स्पेशली ये जो हम साउथ जो कंट्रीज़ हैं, हमारी जो एशिया की कंट्रीज़ हैं, जैसे like Pakistan again, India, Bangladesh, इसमें जो काम आता है तो सबसे बड़ी मुसीबत ये होती है कि रिवीजन्स ख़त्म नहीं होती, क्योंकि जो बायर होता है उसको इटसेल्फ ही नहीं पता होता कि जी मेरा जो आउटकम है वो क्या होगा। वो आपसे एक काम करवा लेगा, फिर आपको कहेगा नहीं यार ये तो इस तरह नहीं इस तरह करना था, what the hell is this, आप ये कहोगे आगे से कि, लेकिन आपने दिल में कहना है, उसको ये नहीं कहना कि what the hell is this message में। मीन्स कि आपने कोई भी ऐसी लैंग्वेज जो बायर के लिए इंसल्टिंग वो आपने नहीं यूज़ करनी। वजह वजह है कि Fiverr सिर्फ और सिर्फ सिर्फ बायर्स की फेवर करेगा, उसकी ज़्यादा सुनेगा। अगर आपको कोई ऐसा होता भी है, आपने डायरेक्ट उसका स्क्रीनशॉट लेना और आपने Fiverr पे डायरेक्ट रिपोर्ट करनी है ताकि अब बायर ब्लॉक हो जाए। आपने खुद बदला नहीं लेना, Fiverr के थ्रू बदला लेना है। Second thing, okay, sharing the email, contact number, meeting link, ये पॉसिबल है। लोग कहते हैं Fiverr पे काम करोगे ब्लॉक हो जाएगा, मैं कहता हूँ ब्लॉक नहीं होगे अगर आप Fiverr प्रो हो तो। अगर आप Fiverr प्रो नहीं हो फिर आप क्या करो कि अपना जो mobile number complete country code के साथ और अपनी ईमेल एड्रेस वर्ड में लिखो और उसको वर्ड की फाइल भेज दो, उसे कहो कि प्लीज़ चेक दिस डॉक्यूमेंट, वो आप डॉक्यूमेंट ओपन करेगा, आपकी phone number, WhatsApp number, email address वहाँ से देख सकता है। इन केस अगर आप Fiverr प्रो हैं, इसके ऊपर मैंने एक और वीडियो बनाई हुई है, अगर आप Fiverr मेरे प्लेलिस्ट में आप वो वीडियो देख भी सकते हैं। अगर आप Fiverr प्रो हो तो आपकी जो मर्जी आप करना चाहो, आप एक अकाउंट नंबर के अलावा अपना ईमेल एड्रेस, अपना contact number, mobile number, meeting link आप डायरेक्ट जूम का, गूगल गूगल मीट का डायरेक्ट आप शेयर कर सकते हो, आपको कोई पूछेगा भी नहीं, ठीक है। और आपकी बाकायदा ट्रेनिंग होती है। Fiverr प्रो, मैं खुद एक Fiverr प्रो हूँ और मैं ये काम डायरेक्ट करता हूँ, मुझे कोई इशू नहीं होता। फेक रिव्यूज़, ये भी एक नया सेलर जो होता है उसको बहुत ज़्यादा होता है कि जी मैं फेक रिव्यूज़ लेना चाहता हूँ और मेरे किस तरीके से आईडी पे फेक रिव्यूज़ आ जाएं। तो फेक रिव्यूज़ आपने इस तरह लेने होते हैं, उस पर बहुत ज़्यादा वीडियोस बनी हुई है, लोगों ने बनाई है, कैसे होता है। फेक रिव्यू का ये होगा कि आपने किसी, लोग ये कहते हैं कि जी first world country just like US, UK, France, Germany, इस तरह के मुल्कों से रिव्यूज़ आए तो ज़्यादा अच्छे होते हैं, आईडी ज़्यादा अच्छी होती है। सो आपने इस उसको बड़ा रैंडमली करना है, ये ना हो कि आप किसी को अपना गिग का लिंक भेज रहे हो, उसे कहो जी इस गिग पे एक भेज दो और मैं आपको एक्स्ट्रा पेमेंट करता हूँ, ये आपने ये काम नहीं करना। एक तरीके के साथ अगर दो नंबरी करनी भी है तो कुछ ना कुछ देख समझ के। क्लिक्स, कन्वर्जन्स, ये बात मैं थोड़ी देर पहले कर चुका था कि फेसबुक पे अगर आप अपनी लिंक शेयर करोगे उस पर बहुत ज़्यादा क्लिक्स होगे और कन्वर्जन्स ना हुई। कन्वर्जन्स का मतलब ये होता है कि लोग आपकी आईडी पे तो आ रहे हैं लेकिन आपको ऑर्डर प्लेस नहीं कर रहे और आपकी आईडी पे आ ही कुछ सेकंड्स के लिए रहे हैं। सो ये चीज़ क्लिक्स में आती है। लेकिन कन्वर्जन क्या है कि आपकी आईडी पे एक बंदा आया, उसने देखा और उसने ऑर्डर प्लेस कर दिया तो वो कन्वर्ट हो गया। अगर आप अपनी Fiverr की गिग भी देखें तो जब आपको ऑर्डर्स आते हैं तो उस पर क्लिक्स और कन्वर्जन चल रहे होते हैं। क्लिक का मतलब है कितने लोगों ने आपकी आईडी, आपकी गिग पे क्लिक किया और उसके बाद गिग पे क्लिक करने के बाद कितने लोगों ने आपको ऑर्डर प्लेस किया। सो क्लिक्स और कन्वर्जन्स आपने इसका बड़ा ख्याल रखना है, ज़्यादा क्लिक्स ना करवाइएगा, ब्लॉक हो सकते हैं। उम्मीद है आप ये वीडियो तो एंड होगी, लेकिन उम्मीद आपके जहन में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आए होंगे। आप कमेंट्स कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर, कॉन्टैक्ट के लिए ईमेल एड्रेस गिवन है। आप मुझे कोई भी क्वेश्चंस हो कमेंट्स में पूछ लें या मुझे व्हाट्सएप कर दें, ईमेल कर दें, मैं आपका रिप्लाई बहुत जल्दी करूँगा। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अगर आप चैनल में नए हैं तो काइंडली सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो लाइक कर दीजिए। फ़ी अमान अल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने का।